कोड़ इवनिंग फ्रेंट कैसे आप सब मैं रोवित दिमान आप देख रहे हैं रोवित दिमार्जी चैनल रेफिजेशन एंड एर फेर्डेशन के नोलिज के लिए और आज हमारा टोफिक रहेंगा बस एसी हमने बहुत बात कर लिए विंड़ो एसी सप्लीट एसी कोस्चन थिर्च नोलिज्ट याकिन अब ठोड़ा बात कर भ talks करें बस असी में बात करेंगे बस ऐसी तो बस ऑसी के अंदर अनर एसी यूज कियो होता है यह क्यों जूडता है अब जैसे हम कर दो कर रहते हैं तो चीजज हम को क्या ठान करते है सब्सक्राइब करते हैं और किस प्रकार वरक करते हैं इन सब के बारे बात करते हैं चलिए सबसे पहले बात करते हैं आपको सबसे पहले बात यह सबसे बैक साइड मतलब कि अगर यह हमारी कंप्लीट बस है तो यहाँ पे आपको back side में compressor मिलेगा और यह compressor चलता है engine की साहिता से engine की साहिता से चलेगा flywheel की साहिता चलेगा belt लगां के चलेगा तो जब यह 3 वर्ड मेंने बोल दिये open type है flywheel की साहिता चलेगा belt के दूरा चलेगा तो हमारा compressor कॉन सा हुपया recipe providing compressor घ्रक्रासिव के उज़गा अब चलिए आगे बात करते कैपेस्टी के अब जो हमारा कंप्रेसर की कैपेस्टी क्या रहे हैं चलिए सबसे बात करते आर्पियम गंदर आर्पियम की बात करतों मिनिमंगे और यह सब चीज़ें बस एसी के अंदर बता रहा हूं तो इस एक्सिंडर आर्पियम रहेंगे और मैक्सिमम ज्यादा ज्यादा आर्पियम की दोन हैंगे 5000 आर्पियम मतलब क्या रैगूलेशन पर अ मिनिट तो यह अब उससे आगे यह होंगे ऑगे अच्यिक मतलब परें तर्ण के अंदर कि बस एसी के अंदर हमारे जो टन कपच्टी और वह कितनी होगी तो यह पिछ हुआरें टन के पार्ष्टी यह 10 टं से लेके 50 टन फिक है यह नगर क्यों है क्यों कि अपने बस देख्कियों कि कोई तो आपकी होती है के क्यों बांग साइट मतलब जिसके अंदर बस बेस के अंदर शीटे लगे ते तेके डबल स्टोरेज या डबल शीफ वाली फ्लोर वाली जिसके उपर नीचे दोनू साइड में लोग बढ़ाया जाता है और एक बात और बता दुम आपको क्लियरी सबसे पहले वीडियो शेयर करते ना एंड आपके इस बस एसी लेटेड जितने भी डाउट हो यह जितने भी आपको यह लगे कि यह पॉइंट साहित गल्थ है तो वह सब चीज आपको कमेंट बोक्स में जोड़ लगता है तो प्लीज कमेंट बूक्स में लिखे और वीडियो को सेयर करना मत बूलिएगा चलिए आगे हम बात करते हैं कि यह होगा हमारा कंप्रेसर अब आगे हम बात करते हैं कंड्नेंजर अब इसके अंदर छलिए तोड़ा से पहले अपक्रेसर को चलाएंगे कैसे सबस बोर्ड होता है जहांसे सभी सप्राई स्टार्ट होती है यहां जहांसे वो बस को उप्रेट करें तो उसी के राइट हैंड में एक सप्लाई का बटन होता है किसकी सप्लाई का AC सप्लाई को own करने के लिए और जब वो AC सप्लाई के लिए button को प्रेस करता है तो क्या होता यहाँ पे जो मारा compressor है magnetic clutch की सायता से क्या हो जाता है वो engage हो जाता है जिस प्रगार कार AC में magnetic clutch के दौरा engage और dis engage होता है मतलब उससे मिलने के बाद करच की सवाइटा से हमारा कंबरेस्सर स्टार्ट हो जाएगा ठैक है चलिए हम बात करते हैं अब सबसे पहले हमारा कोशन है करने लगा पर होता है एक सिंपल या यह कहें हम एक अच्छा तरह से पूरी तरह से हमारा जो रेजिएंट है पूरी तरह से लिक्विड के अंदर चेंज हो जाए एक बड़ी एपिसेंसिक रूम में तो इस काहां से हम इसके अंदर कर्णेंसर यूज करते हैं बस की छत के ओपर बस के टोब की ओपर हम लगाए गए जैसे हमारा कंपर यहां पर यहां पे हमारा क्या होगा और आप यहां पर यहां पर यह यूज कौन सा होगा अब सिंपल सी वात है एयर्पॉर्ड यहां यूज होगा लेकिन एरबूड करनेंसर तो यूज होगा लेकिन हम सब्सक्राइब क्या रहेंगे है इस और जिए सेड़ की बात करूँ तो यह आपके बीच में रहें गे फैंट है और दौन साइड में आपका रहेंगी कोई कि साइड़ भी कि और कि साइड़ है है मतलब कि आपका बीच में फैंन रहेगा और दोनों साइड आपकी कॉयल रहेगी और इस कंडेंसर सब वो ہम नाम देगे मल्टी फिलो कंडेंसर होसा रूनेंजर मल्टी और मुल्टि फ्लू करनेंसर का दूसरा नाम भी है या हम इसको माइक्रो फ्लू बोल सकती है माइक्रो फ्लू करनेंसर तो यह हमारा कंप्रेसर हो गया यह यह इसके अंदर यूज हो रहे है बहुत है आगे इसके अंदर रहें करनेंसर के बाद हमारा एक डिलीक साथ आते है आप इसके अंदर को कोन साईूर करेंगे चुरू अट के रहे के यह पर कि और हमL चैनल के लिग सेथ京। तो यहां प예요 तर्मो स्टेंटिक एक्सपेंशन होगा स्पेंशों कि हमारी कारयस्टि मेडी थर्मो इसे थर्मोश्यिटी इक्सेंशन माली states और यहां पे उमारा थर्मों शेक्न्षन वाल ही यूज नेस्ट रेंश्ट हमारा अत है नदोल मेडे को साब हमारा यूज होगा जो हमारी सप्लीटेशी के अंदर यूज होता है फिंड प्लस बलोवर प्लस बलोवर अब यहां में बलोवर का यूज क्यों कि आए क्योंकि आपने जैसे की पाता है जो हमारी बस है अब जैसे माले हमारा बलोवर यहां पर लगा है यह मालो हमारा अपरेटर यहां पर लगा है मैं माल के चल रहा हूं ठीक है तो हमें इस परसन को कूलिंग कैसे दे क्योंकि हमारी जो बैक की सीटे होती है वो यहां तक होती है और अगर हम ऐसे लगाएंगे तो यहां पर कूलि करते हैं तो डग्ट क्या करता है अमारी एक प्रेटर प्लस ब्रोवर यहां से फेंग को ले जाने के लिए या एक डिस्ट्रिबूइशन करने के लिए हम यहां पर यूज करते हैं और जो हमारी डग्ट होती है वह हर एक सीट के ओपर ऐसे लगी होती है जब बी जिस भी person को जितनी भी air चाहीए या कोई ऐसा person है जिसको बुखार है उसको cooling नहीं चाहीए तो यहां पे वो यह मरी क्या होती है ग्रिल होती है तो इसको क्या खर्षता ओंध भी कर सकते हैं या और यह ओव मैनुवली भी हो जाएगा या जो इसके हवाना फLS छो नीची अरह इसको वापसे ऊपर की दरफ या इसको बंद कर भी बंद भी कर सकता है तो यहाँ पर डंट की साहेता से जो cool health है this was चलिए अब हम थोड़ा सा बात करते हैं कि जो हमारा operator है और जो हमारा compressor है उसके साथ-साथ कौन-गौन से part लगे होते हैं सबसे पहले तो compressor के पास क्या लगा होगा हमारे magnetic clutch रहेगी हमारी इंजन रहेगा ठीक है और एवप्रेटर के पास हमारा क्या रहेगा एक्सपेंशन वाल एवप्रेटर बलोवर डक्ट साइट ग्लास अब यहां में साइट ग्लास का यूज करेंगे और इसके निदर एक चीज का यूजर करेंगा रेसीवर का किशन अब रियकर के यूज यहां पर क्योंकि इस जो एफीशेंशी है जो बसकी टन से 50 तउ कहीना कहीं रेविजेंट भीजाधा शार्ड जोगा आगे वो भी बात करेंगे रेविजेंट कोंसा शार्ड जोगा तो इसραं संवियां पर रियक्र का यूजर करें साइटक है वह आप एक साइट गलास भी यूज करें जिसके अंदर से रेजियरंट को हम देखते रहें ठीक है तो आगे चलते हैं अब आगे हम बात करते हैं इसके अंदर ही अब यह अब है तो हम जी रेफ्रीज रेंट तो रेफ्रीज रेंट यहां पे हमारा आर वन थ्री फॉर ए यूज होता है लेकिन एक रेफ्रीज और यूज होता है आर वन तो थ्री वाई एफ बट यह अभी यह कैसे ते इंडिया में आया नहीं है या यह वो सकते इंडिया में यूज नहीं हो रहा है तो हम कौन सा रेजिन्ट यूज करते हैं बस के अंदर रवन फ्री फोर ही और इसके अगर बात करें कि कितना चार्ज होगा अगर हमारी कोई वालो बस है या टेन टेन क्यापेस्टी की बस है तो उसके अंदर हम रेजिन्ट चार्ज करेंगे नाइन किलोग्राम ठीक है तो नाइन किलोग्राम हम इसके अंदर चार्ज करेंगे और अगर आपको इसका चीए सक्षन प्रेसर स्टेंडिंग प्रेसर अंदिशार्ज प्रेसर तो वह भी मापको दे रहे हूं जी सबसे पहले सक्षन प्रेसर हमारा रहेगा इसके अंदर सक्षन डिश्चार्ज एंड स्टेंडिंग प्रेसर हमारा रहेगा 40 PSI और डिश्चार्ज हमारा रहेगा 150 से 180 PSI और स्टेंडिंग प्रेसर हमारा रहेगा 50 से 60 PSI सोरी यहां पर 50 to 60 PSI नहीं है 85 to 95 PSI और नेक्स्ट वीडियो हम बात करेंगे इसके अंदर फाल्ट क्या क्या आएंगे और वर्किंग अगर आप समय से के लिए अबको रहेगा रहेगा नेक्स्ट वीडियो को सेयर करें और प्लीज वीडियो को शेयर करें और कमेंट बुक्स में जूर लिखें जो भी आपके डाउट है जो आपके पोस्टन है या जो चीज अगर मेरे करफित गल्द पताईगे तो उसको प्लीज कमेंट पर कुछ में लिखें ताकि नेक्स्ट वीडियो में उसको क्रेक्ट नोलिज सभी के पास पहुंच आए जासके एंड थैंक यू पर बोशी में वीडियो थैंक यू